अलवारो विंडसर प्रिंग करना चाहता था लेकिन फिसल गया शटान से नीचे फिसल गया इसलिए संभलने की कोशिश करें लेकिन रेट के अलावा अलवारो को और कुछ नहीं सूझा अंत में अलवारो को ब्रेक लगाने के लिए अपने चहरे का इस्तमाल करना पड़ा अलवारो ने फिर से ब्रेक लगाने के लिए अपने चहरे का इस्तमाल किया इस समय अलवारो के बैक पाक में एक फोन है अलवारो सोचता है कि यह कॉल लेना ही ठीक है अलवारो ने फोन को एक हाथ से दूसरे हाथ से पकरने के लिए इस्तमाल किया लेकिन जैसे ही मैंने फो हुई सहनशक्ति अधिक देर तक तिक नहीं सकी इस समय तक अलवारो ने संख्याई गिनना शुरू कर दिया था अलवारो तरंग की लएकी करना कर रहा है अलवारो उस उच्चतम बिंदू से नीचे कोड़ना चाहता था जहां लहरे टक्राती थी आठ साथ शेह पाँच चार तीन, दो, एक, सौभाग्य से अलवारो समुद्र में गिर गया लेकिन प्रभाव के बलके कारण अलवारो चटान से तक्रा गया अलवारो उच्चाह पूर्वक तैरकर सतह पर आ गया और उसने स्वयम को बधाई दी लेकिन अलवारो को नहीं पता था कि दुस्वपना भी शुरू ही हुआ था यह आदमी हताश है अलवारो समुद्र में गिर गया वह तैरकर सतह पर आ गया अलवारो ने शरीर की जाच की शुक्र है कि कोई बड़ी समस्या नहीं हुई अलवारो उठा और अपना शरीर हिलाया अचानक वह बेहोश हो गया एक लहर ने अलवारो को पहले अलवारो एक चटान से टक्रा गया था और उसकी रीड और हाथों पर गंभी चोटे आई थी कमर का भी एक बड़ा टुक्रा फटा हुआ था निचला हिस्सा आप महसूस नहीं हो रहा है के बल पैल का अंगुठा ही हिल सकता है अलवारो ने अपने बैक से अपना फोन निकाला लेकिन वह टूता हुआ था क्योंकि फोन भी गया था अलवारो मदद के लिए चिलाया लेकिन सुनसान चगह खाली थी फिर अलवारो ने अपने हाथ के खाव का इलाज करते हुए अपनी शर्ट उतार दी अलवारो लेट गया और सो गया अलवारो को फिर से जागन हैं विकेवल एक हाथ से ही तैर सकते हैं इसके तुरंत बाद अलवारों ठक गया और धीरे-धीरे समुद्र में डूबने लगा इसी समय अलवारों के मन में एक लड़की प्रकट हुई वह अलवारों को सला देती है कि वह हार न माने क्योंकि वह उसका इंतजार करेगी अलवा पर एक बोर था जिस पर लहरों की मार पड़ी थी अलवारों तक पाने के लिए वहां सरग गया लेकिन एक लहर के कारण अलवारों पे होश हो गया एक के बाद एक लहरे अलवारों को समुद्र में ले आई अलवारों के होश में आने का इंतजार करते हुए अलवारों कहरे पानी में पहुच गया। अलवारों ने लहरों में बहने से बचने के लिए अपने बैग को चटान से लटका कर किनारे पर तैरने की कोशुश की। अब जब अलवारों ने एक हेलिकॉप्टर देखा तो वह अपने पूरी ताकत से चिलाया। लेकिन उन्होंने अलवारों की चीखे नहीं सुनी। अलवारों को एक चटान से लटका दिया गया था और एक समुदरी पक्षी ने उसके घाव पर चोच मार दी थी। थीवर दर्ब में अलवारों को जगा दिया। अलवारों ने अपना बैग खोला और जोर से जमीन पर गिर पड़ा, उसकी रीर की में और भी अधिक कर्द होने लगा। अलवारों अपने हाथों से रेंगते हुए किनारे पर आया, उसने पानी का एक डिबा देखा, लेकिन अंदर खाली था। तुमने अभी भी कुछ नहीं खाया। अलवारों की बांग में एक तेज तर्पी गोली लगी, जो हुक बन ग अलवारों रिंगते हुए चटान में गया और उसे बैंकनोट का एक टुकरा मिला, अलवारों ने अपनी प्यास पुझाने के लिए बैंकनोट खोला, अलवारों ने निर्जली करन से बचनी के लिए खुद को मच्छी पकरने के जाल और पनी से ढख लिया, उसी समय अचान अलवारों को बैंकनोट खोलना पड़ा और पानी की बूंडे चूसने की कोशिश करनी पड़ी, अलवारों पूट फूट कर रोने लगा और हताश महसूस करने लगा, अलवारों कहता रहा कि बह मरना नहीं चाहता, अगली सुब है, अलवारों ने अपने पास आ रहे शिका से मदद मांगने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने नहीं सुना. उन्होंने अलवारों को जवाब नहीं दिया, पता चला कि यह सिर्फ एक विडियो है. आशा पुन्हे निराशा में बदल गई. अपने सपने में अलवारों ने खुद को समुद्र तर्ट पर जाती, सर्फिंग करती, दोस्तों के साथ खेलते हुए देखा. अलवारों ने रेत में फिर से SOS लिखा, फिर वह बेहोश हो गया. अलवारों को दूर समुद्र में कुछ दिखाई दिया, एक छोटी सी नाव. अलवारों ने समुद्र में रेंगनी के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी. अ अलवारों ने देखा था. अलवारों बच गया. यह फिल्म सची कहानी पर आधारित है. आखिरकार अलवारों को बचा लिया गया. एक समय ऐसा था जब फिल्म में अलवारों दर्ट से कराहते हुए रोने लगा था. अलवारों के पास जीवित रहने का कोई कौशन नहीं है लेकिन अलवारों दर्टा और भावना पर भरोसा करता है. अलवारों अपनी जान बचाने के लिए किसी और का इंतजार कर रहा था. इसलिए कड़ी मेहनत करें और लगी रही, शायद आगे आशा आपका इंतजार कर रही है. जल्दी मिलते हैं, अलविदा.